यहाँ पर जिस तरह से आप लॉगिन पेज देख रहे हैं, ये यहाँ पे लॉगिन डिटेल डालेंगे और लॉगिन डिटेल डालने के बाद हम यहाँ पे लॉगिन करेंगे। इस तरह से पास एडमिन एडमिन हमने यूज़र नेम रखा हुआ है, पासवर्ड रखा हुआ है वन टू थ्री फोर और ये लॉगिन करेंगे, ओके करेंगे तो ये हमारा लॉगिन हो जाएगा एक्सेल फाइल। इसी तरह से आपको बनाना है तो नया बनाना है, इसके लिए आपको एक्सेल ओपन करना होगा। ये एक्सेल ओपन किया हमने, यहाँ पर कुछ आप डाटा डाल दीजिए ताकि समझ में आ जाए कि हमारी यही वाली फाइल है। यहाँ पे हम डिटेल डाल देते हैं, रोल नंबर, स्टूडेंट नेम और course, student name, okay, course, okay. चलिए इसे हम इतना सेव कर देते हैं इसको। कंट्रोल एस किया हमने। इसको हम सेव करेंगे, कहीं भी सेव कर सकते हैं। हम यहाँ पे डेस्कटॉप पे सेव कर रहे हैं और इसका नाम डाल दिया हमने माई फाइल, ओके। लेकिन आपको याद रखना है कि जो फाइल का टाइप रहेगा, सेव एज टाइप, फाइल का प्रकार dot X L S X में नहीं करना है, इसको आपको करना है सेकंड वाला ऑप्शन है macro enabled workbook. Macro enabled work workbook का एक्सटेंशन क्या होता है, dot X L S M होता है। आपको इस फॉर्मेट में सेव करना है। यहाँ पे देखिएगा, ये सेकंड वाला फॉर्मेट था, एक्सेल माइक्रो में सेव करना है, इनेबल्ड वर्कबुक में करना है और इसका एक्सटेंशन होता है dot X L S M, okay. इस फॉर्मेट में आपको यहाँ पर करना है। इसके बाद हम यहाँ पर सेव पे क्लिक करेंगे, ठीक है। अब आप यहाँ पर यह देखेंगे कि इसको अगर हम बंद कर देते हैं तो हमारी फाइल ये जो बनी हुई है, ये माई फाइल, अभी इसमें login पेज हमने अभी नहीं बनाया है, login Form अभी नहीं बनाया है, तो ये डायरेक्ट ओपन हो जाएगा, ठीक है ना। तो हम यहाँ पर login Form कैसे बनाएंगे, तो देखिए हम VBA कोड का यूज़ करेंगे, विजुअल बेसिक फॉर एप्लीकेशन। तो VBA कोड पर जाने के लिए हम यूज़ करते हैं alt plus F eleven, shortcut key होता है अल्ट प्लस एफ इलेवन, ठीक है। तो हम alt plus F eleven press करेंगे, ये alt plus F eleven press किया तो ये हम आगे कहाँ पर VBA कोड पे आ गए, ठीक है ना। अब यहाँ पर आपको एक फॉर्म इंसर्ट करना है, इंसर्ट पे जाना है। इंसर्ट पर जाने के बाद ये है यूजर फॉर्म, यूजर फॉर्म पे क्लिक करना है। इस तरह से यूजर फॉर्म बन जाएगा, ठीक है। यूजर फॉर्म बन गया है। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है वर्क बुक, ठीक है। तो यहाँ पर वर्क बुक पे आपको क्लिक करना है, डबल क्लिक करोगे आप। इसके बाद राइट साइड आप यहाँ पे देख रहे हो जर्नल लिखा हुआ है। जर्नल के नीचे आप यहाँ पर एरो पे क्लिक करोगे तो ये वर्कबुक मेथड आ जाएगा। यहाँ पे क्लिक करना है आपको, ये वर्कबुक का यहाँ पे ओपन हो गया, वर्कबुक ओपन, ठीक है, ओके। अब यहाँ पर आपको वर्कबुक ओपन पे काम नहीं करना है, मतलब कि जैसे ही एक्टिवेट हो, क्या वर्कबुक एक्टिवेट हो, ये यहाँ पर देखिए ये वर्कबुक क्या हो, एक्टिवेट हो, इसको अपन को हटा देना है, ये नहीं रखना है, ठीक है। मतलब कि कौन सा यहाँ पे मेथड यूज कर रहे हैं, वर्कबुक एक्टिवेट, यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना है, एक्टिवेट पे जाना है और इसके अंदर आपको क्या लिखना है, जो हमारा एप्लीकेशन है, एप्लीकेशन डॉट विजिबिलिटी, एप्लीकेशन की जो विजिबिलिटी है तो क्या रहे, फॉल्स रहे। और जो यूजर फॉर्म है, यूजर फॉर्म वन, जो यूजर फॉर्म बनाया है आपने यहाँ पे अभी इंसर्ट किया हुआ है ये वाला यूजर फॉर्म, इसका जो विजिबिलिटी है तो शो कर दो आप इसको, तो यहाँ पे कर दो आप शो, शो, ये हो जाएगा शो, ओके। इसके बाद आपको जाना है यूजर फॉर्म पे जाना है, यूजर फॉर्म पे डबल क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको बनाना है login form, तो इसको आप यहाँ पर जो हमारा यूजर फॉर्म है यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे तो इसके प्रॉपर्टी पे आ जाएंगे और प्रॉपर्टी पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको प्रॉपर्टी दिखाई देगा। यहाँ पर आप ले लीजिए लेबल ले लीजिए और यहाँ पर ये है टेक्स्ट बॉक्स, ये टेक्स्ट बॉक्स इसके सामने ले लीजिए। इसके बाद ये है लेबल, लेबल फिर से हमने ले लिया। इसके बाद यहाँ पर आप ले लीजिए टेक्स्ट बॉक्स, ये टेक्स्ट बॉक्स हमने यहाँ पे ले लिया, ओके। इसके बाद आप यहाँ पर ले लीजिए एक बटन, ठीक है, ये बटन यहाँ से हमने ड्रा कर लिया। अब यहाँ पर आप लेवल वन के कैप्शन पे, यहाँ पे देखिए इसकी प्रॉपर्टी पर राइट क्लिक करना है, इसकी प्रॉपर्टी खुलेगी, ठीक है। इसकी प्रॉपर्टी पे आपको जाना है और इसकी प्रॉपर्टी में यहाँ पे जो इसका कैप्शन दिया हुआ है, इसके कैप्शन पे आप क्या लिख दोगे, enter user name, okay, user name, और यहाँ पे बाहर क्लिक करोगे तो यहाँ पे लिख के आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पर लेवल टू लिखा है यहाँ पे, और इसकी प्रॉपर्टी पे जाना है, लेवल टू की प्रॉपर्टी पे जाना है, तो राइट क्लिक करोगे तो प्रॉपर्टी आ ही जाती है इसकी, ये प्रॉपर्टी देखिए आ गई है। और यहाँ पर लेवल टू के कैप्शन पे आपको लिखना है password, okay, enter password, enter password click करोगे आप तो यहाँ पे इंटर पासवर्ड आ जाएगा। जहां पर लिखा है कमांड बटन, तो इसकी प्रॉपर्टी पे आना है राइट क्लिक करके, और यहाँ पर कैप्शन पे जाकर के आपको लिखना है लॉगिन, ओके, ये लॉगिन हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर आप टेक्स्ट इनपुट करोगे, इसमें भी टेक्स्ट इनपुट करोगे, लेकिन ये पासवर्ड के रूप में यहाँ पे वैल्यू ले, तो यहाँ पर प्रॉपर्टी पे जाना है और यहाँ पर एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा, ये पासवर्ड कैरेक्टर, यानी कि पासवर्ड इसमें किस रूप में दिखाई दे, स्टार के रूप में दिखाई दे। तो पासवर्ड कैरेक्टर आप यहाँ पे स्टार लगा दोगे इस तरह से यहाँ पे, ठीक है। जब भी ये पासवर्ड मांगेगा तो ये किसमें आएगा, स्टार के फॉर्म में आएगा, ठीक है। फिर आपको यहाँ पर लॉगिन पे डबल क्लिक करना है, यानी कि इस कमांड बटन वन का क्लिक इवेंट फायर हो गया है डबल क्लिक करने से। फिर आपको यहाँ पे कोडिंग लिखना है, यदि इफ टेक्स्ट बॉक्स वन के टेक्स्ट पे, अगर टेक्स्ट बॉक्स वन के टेक्स्ट पे क्या पासवर्ड सेट कर दें हम, एडमिन, स्मॉल में एडमिन, एंड और टेक्स्ट बॉक्स टू, यानी कि हमने दो टेक्स्ट बॉक्स लिया हुआ है, टेक्स्ट बॉक्स वन और टेक्स्ट बॉक्स टू लिया हुआ है, है ना। Text box one ID, user ID के लिए है और टेक्स्ट बॉक्स टू पासवर्ड के लिए है। And text box two dot text equal to क्या पासवर्ड सेट कर दें हम, हम यहाँ पर अपने से पासवर्ड सेट कर देते हैं one two three four, okay. Then, then और इंटर और इफ एंड इफ लगाएंगे, ओके। यहां पर हम लगाएंगे end if, okay, end if, end if हो गया। मतलब कि अगर यूजर, जो यूजर नेम है टेक्स्ट बॉक्स वन में आ रहा है उसकी वैल्यू एडमिन हो और जो टेक्स्ट बॉक्स टू में वैल्यू आ रही है, पासवर्ड जो वैल्यू आ रही है वन टू थ्री फोर के बराबर हो, तब क्या होना चाहिए, तो तब क्या होना चाहिए कि एक मैसेज बॉक्स शो करे। क्या शो करे, मैसेज बॉक्स, मैसेज बॉक्स क्या शो करे, यहां पर file unlocked successfully, okay, file unlocked, ये मैसेज आ जाए। और ये मैसेज आने के तुरंत बाद क्या हो जाए, एप्लीकेशन की जो विजिबिलिटी है वो ट्रू हो जाए। तो यहाँ पे लिखेंगे A double P L I C A T I O N application dot visibility equal to क्या कर देंगे, इस बार हम शो कर देंगे, एप्लीकेशन की जो विजिबिलिटी है वो शो होने लगे। इसके बाद फिर हम, अ, अनलोड मी कर देंगे, unload me, okay, unload me कर देंगे। इल्स नहीं तो, नहीं तो क्या होना चाहिए, अगर आईडी पासवर्ड आपने नहीं डाला है या गलत डाला हुआ है तो क्या आ जाए मैसेज बॉक्स में, तो मैसेज बॉक्स में ये आए एमएसजी बॉक्स, एमएसजी बॉक्स में ये मैसेज डाल दें, प्लीज एंटर Correct user and user ID and password. Okay, ये मैसेज आ जाए और ये मैसेज आने के बाद टेक्स्ट बॉक्स खाली मिले आपको। जो टेक्स्ट बॉक्स वन का जो टेक्स्ट है, टेक्स्ट बॉक्स वन का जो टेक्स्ट है वो खाली मिले और टेक्स्ट बॉक्स टू का जो टेक्स्ट है वो भी क्या मिले, खाली मिले, है ना, दोनों खाली मिले। अब यहाँ पर आइए इसको हम यूजर फॉर्म पे आते हैं और प्रॉपर्टी पर राइट क्लिक करते हैं। ये प्रॉपर्टी पे हमने क्लिक किया और यहाँ पे देखिए लिखा है यूजर फॉर्म वन, तो इसका नाम आप बदल सकते हो, आप अपने अनुसार रख सकते हो, लॉगिन हेयर। ओके, ये कैप्शन पे नाम बदलना है, यहाँ पे यूजर फॉर्म का नेम नहीं, कैप्शन पे बदल सकते हो आप, जो भी नाम आपको लिखना है। ओके, ये कर दिया हमने। इसके बाद हम इसको कर देते हैं सेव, सेव कर दिया। ओके, और हम कर देते हैं यहाँ से क्लोज, ठीक, ये क्लोज कर देते हैं यहाँ से। अब इसको हम फाइल को ओपन करते हैं यहाँ से जाकर के। ये अभी हमने जो फाइल बनाया हुआ है माई फाइल, इसको हमने यहाँ पे डबल क्लिक किया। यहाँ पर देखिए ये यूजर फॉर्म आ गया है। इसके बाद यहाँ पर आपको enter user name, user name आपको डालना है। क्या डाला था हमने, एडमिन डाला था और यहाँ पर हमने पासवर्ड डाला था, तो पासवर्ड आप यहाँ पर डाल सकते हो जो भी आपने डाला था, वन टू थ्री फोर, और लॉगिन करेंगे, फाइल अनलॉक्ड हो गया और ये सीधे ओपन हो जाएगा। ओके, और विजुअल बेसिक पे जाने के लिए, बीबीए पे जाने के लिए alt plus F eleven press करते हैं और यहाँ पर ये जो यूजर फॉर्म है, आप इसका अपीयरेंस, इसकी जो यहाँ पर बैकग्राउंड वगैरह चेंज करना चाहते हो तो इसका बैकग्राउंड भी आप चेंज कर सकते हो। जैसे यहाँ पर यूजर फॉर्म वन के प्रॉपर्टी पे हम आते हैं और यहाँ पर दिया गया है बैक कलर, और इसका जो बैक कलर है आप चेंज कर सकते हो। जैसे हमने यहाँ पर चेंज कर दिया, इसका बैक कलर ले लिया हमने, सेकंड ब्लू ले लिया, और यहाँ पर हम कंट्रोल प्रेस करके और इसका भी बैकग्राउंड चेंज कर सकते हैं, लेवल का भी। ओके, और ये यहाँ पर बैक कलर में जा कर के और यहाँ पर हम इसका भी कलर चेंज कर दिए। ओके, ठीक है, इसको हमने यहाँ से सेव कर दिया और बंद कर देंगे तो ये कलरफुल आपको पेज मिलेगा, फॉर्म मिलेगा। ओके, ये माई फाइल हमने ओपन किया, ये इस तरह से ओपन हो गया। यूजर नेम पासवर्ड मांग रहा है, यूजर नेम दे दिया हमने एडमिन और पासवर्ड डाल दिया हमने जो भी डाला था हमने वन टू थ्री फोर, और लॉगिन पे क्लिक करेंगे और फाइल अनलॉक्ड, फाइल अनलॉक हो चुकी है, ओके करेंगे। इस तरह से हमारी फाइल ओपन हो जाएगी। ओके।